Hello all of you, किस तरीके से हम next two months में पढ़ें ताकि हमारे account में guaranteed 90 plus score हो और accounts में 90 plus score करना बहुत difficult नहीं, आप इस student ने, ठेरो students में previous attempts में 90 plus accounts में score करें यह हमको समझना बहुत जरूरी है कि जब भी हम कोई chapter पढ़ते तो उसको कितना importance देना है क्योंकि जब हम revision करते कई बार ऐसा होता है कि हम उन chapters को बहुत बार revision कर लेते जितना उसका examination में weightage नहीं है जैसे कि आप screen पे देख रहे हैं कि आप category A में जो है यह चार chapter आपको दिख रहे हैं जो कि सबसे important आपके CA foundation में है एक है आपका final account, दूसरा partnership, third non-profit organization और fourth है आपका company's account यह चार chapters सबसे ज़्यादा important है आपके examination में क्यूंकि इस पर 55-60 marks examination में weightage है कहीं student कहते हैं नहीं सिर्फ partnership difficult chapter है वो नहीं करते हैं फिर नहीं नहीं NPO बहुत difficulty नहीं करते हैं, companies account चोड़के चलेते हैं इन chapters का सबसे ज़्यादा important, सबसे ज़्यादा weightage examination में जो कि 55-60 marks का आता है सो मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि आपको कोई chapter नहीं पढ़ना है, कोई chapter पढ़ना है, मैं यह कहा रहा हूँ कि आप जब revision करो, तो किस chapter को आपको ज़्यादा समय देना है काटेगरी B में जो आपके आते हैं, bank reconciliation statement जो कि institute generally हर attempt में इस पर 10 marks का question पूछती है consignment, depreciation, inventories, bills of exchange, accounting process and rectification of error so examination में इन chapters पर जो weightage रहतो 35-40 marks का weightage होता है और जो third category, C category उसमें आपके accounting theoretical framework, sales of goods on approval basis, average due date and account current जिसमें examination में 15-20 marks का हम लोगों को questions आते so इसका मतलब हम लोग यह ना हो कि हम बहुत ज़्यादा समय इन chapters पर देते जिन पर examination में उतना weightage नहीं है तो पढ़के आपको सारी चीज जाना है लेकिन आप लोगों को जब revision करोगे बहुत ज़्यादा समय आपको spend करना रहेगा इन चार chapters पर अब जब भी आप कोई chapter उठाते और पढ़ते तो सबसे ज़्यादा important होता है उस chapter के concept को आपको समझना सबसे ज़्यादा important होता है generally student को लगता है कि accounts एक practical subject है तो उसके जल्दी से jump कर जाते है उसके questions solve करने पर जो कि मुझको लगता है कि बहुत गलत तरीका है इवन तो एक practical subject है लेकिन हर chapter में सबसे पहले उसके concept पर आप focus करेंगे आपने उसके concept को अगर बहुत अच्छे से समझेए उसके concept को आपने अच्छे समझेए तो जब आप questions solve करते तो आसानी से questions solve होते है और जब वो questions solve करते तो आपका coverage कौन-कौन से questions का होड़ा चाहिए तो आप जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो source आपका होता है एक होता है आपका RTP, revision test paper, mock test paper, ICA के study material, institute के study material के सारे question जो exercise में दिये वो भी सारे के सारे चोटे से लेकिए बड़े हर question को solve करना है you don't have time कि आप सारे की सारी theory वहाँ पर पढ़ो आपने जो भी faculty से पढ़े concept आपने समझे लेकिन आपने ये चीज समझना चाहिए आपने कि क्या आपने सारी की सारी study material के सारे question इंस्टूट के सारे की सारे questions हमने cover करे क्या और previous examination question भी जो आपका CA foundation में 2018 से शुरू है वहाँ से आपने क्या सारे के सारे questions करे हुए इन फाक्ट मैं जब regular batch के जो बेरे lectures हो तो उसके पुराने भी questions जो रहते हैं वो भी उन लोग को student को class में कराता हूं तो आपने ये ज़रूर देखने जब भी आपको chapter करते हो तो क्या आपने previous RTP, Moctas paper, ICA के study material के सारे question और previous examination questions क्या आपन करने जाते हैं तो यह बहुत important होता है कि 11-12 में आपको लगत है हमने बहुत अच्छे marks लायते हैं अच्छी बात है 11-12 मैंने भी commerce से क्या हो मैं commerce के student से बात कर रहा हूं तो उन्हों से फिर science वाला का आता हूं मैं तो उन्होंने कहा हमने तो बहुत अच्छी बात है मैं भी 11 अच्छी बात है लेकिन अब आप से फांडेशन के वाद एक चैलेंजिंग एक्जाम है आपके आप एक प्रोफिशनल कोर्स करने जारों इस प्रोफिशनल कोर्स में आपको मेहनत भी उतनी ही करनी पड़ेगी आपने ये जरूर देखने हैं कि हर चाप्टर के क्या मैंने concept क समझाओं क्या मैंने सारे आटी पी मॉक्तिस पेपर प्रीवेस एक्जामरिशनल के स्टडी में लोगे सारे कोश्चन क्या मैंने करा हों कि उसको concept मैंने अच्छे तो चैप्टर के समझाओ कि यह आपको देखना ज़रूरी है और बहुत एक important चीज होते है आप लोगों की सो रेगुलर बाच में मैं अभी आगे एक वीडियो भी रिकॉर्ट करने वाला हूँ जिसमें मैं एक ही वीडियो में सारे की सारे ट्रूर फोल्स मतलब जितने भी सोर्स होते हैं आर्टी पी मॉक्तिस पेपर प्रीवेस एक्जामरिशन को इस स्ट्डी मिलके सारे को ट्रू स्ट्रूर फोल्स को वहाँ पर कवर करेंगे आप एक चीज़ ख्याल रखेंगे कि आपने ट्रूर फोल्स बहुत इंपॉर्टन है कि वह 12 मार्क्स के लिए आपको कॉश्चन नंबर 1 में करना रहेगा बच्चे बहुत शूर मच आते हैं थेयोरी के लिए भी किसा थेयोरी क कियायाख बंच ख्याल रखना है आप लोगो को को रहते हैं तरह में को 15 सब wir at अकाउंट का question होता है और महाँ पे पाश नंबर की theory आती है so question number one compulsory रहा था वो तो हम लोगों को करना ही है जिसमें के चार नंबर की theory generally आती है और question number six हो सकता है कि आपने option में छोड़ दे क्योंकि question number one compulsory रहा है remaining five question में आपको चार question करना होता है तो question number six आप छोड़ दो अगर आपने छोड़े तो ठीक है फित आपको question number one की theory चार नंबर की करना है अगर आपने question number six करो है तो वहाँ पे पाश नंबर की theory आपको करना है तो minimum 4 नंबर और maximum 9 नंबर की theory आपको examination में करना हो सकता है उसके उपर मैं एक video बनाऊँगा और chapter wise में theories आपको एक ही video बनाऊँगा उसमें chapter wise सारी theory questions हम लोग cover करेगी कि देखो ये chapter ये theory question आई ये आ सकते है और उस तरीके तो उसकी फिकर करने की ज़रूरत नहीं है अब दूसरी दिक्कत ही होती है कि आप लोग ने यहाँ पर जब हम लोग पढ़ते तो हम लोग multiple source of material refer करते है जो कि मेरे साब से सही नहीं है अपने जहां से भी पढ़ है आपने बस ये आपको assure करना रहता है कि आप जहां से भी पढ़ आपको यह assure रहना चाहिए कि वो मट्र में सारी की सारे questions हम लोग की cover है फिर चाहिए RTP के हो, mock test paper के हो, institute के study material के questions है तो ये previous examination question है जैसे कि मैं ये regular batch में ये book, मैंने latest batch की, ये मेरी book है इस book के अलावा कुछ है, कुछ मतलब कुछ भी नहीं एक page भी आपको कुछ और नहीं करना है इसमें सारी की सारी चीज़े cover है, RTP, mock test paper, previous examination question, institute के study material के सारे के सारे questions उसमे cover है और बच्चों को क्या चीज़ होती है, उसमें ये एक बार आपने सारी की सारी आपने चीज़े वो कर लिए, तो multiple source नहीं नहीं आपने एक chapter यहां से वैसा नहीं होना चाहिए आप लोगों का, सारी की सारी चीज़े आप जहां से भी पोड़े, बस वो मटल पर आपको एक बार आपने अशूर कर लिए, कि सारी की सारी चीज़े उसमें आपकी क्या cover होना चाहिए तो पहली चीज़ जब आप revision करों, मैं revision पर भी आऊंगा किस तरी की से revision करना है, जब revision भी आप लोग ने करें, आपको ध्यान रखने है जो category A में है आपको, category A में जो आप लोगों के वो chapters पर आपके ज्यादा importance देना आप लोगों को, फिर B और category C, यह चीज़ ख्यार रख कि एक stick नहीं कर सकते हैं एक बच्चे को इतना ही है, different student is student, लेकि in general मुझको असा लगते है कि accounts में आपने daily at least three hours देना चाहिए, कम जाधा हो सकता है, कोई student को लग सकते है, चार घंटे लग सकते है, हो सकते है, जिती को धाई गंटे लगे है, तीन गंटे, लेकिन मुझे आपको इसके अलावा अपने class के आपने करें, इसके अलावा जब आप revision जब आप करोगे, तो वो revision में आपने time बहुत जादा spend नहीं करना, आपकी strategy हमेशा इस तरीके से होना, कि आपने जो lectures करें, आपने जो lectures देखें, उसके revision करने में बहुत समय नहीं होना चाहिए, for example, म तो उसमें अगर कोई student daily two lectures भी देखता है, बहुत बड़े lectures नहीं हो, एक से देड़ घंटे के बीच में होते, daily अगर वो दो lecture भी देखता है, तो दो से धाई घंटे उसको लगेंगे, और उसके बाद में daily homework दे, तो तीन से साढ़े तीन घंटे अगर वो daily spend करें, तो next two months मे उसका भी description में, यहाँ पे, उसका भी link में description box में यहाँ पे, आपसे share कर दूगा, और जो regular बाच है, उसमें अगर कोई subscribe करना चाहे, तो उसको subscribe कर सकते है, उसको एक offer भी चल रहे, बहुत ही nominal price पे वो available, उसका भी मैंने description box में link share कर दूगा, अब उसके बाद होती important, आपका last test जो आता है, वो आपका test, test बहुत important होती है, especially जब आप chapter wise भी आपने test देना चाहिए, और RTP, जो mock test paper आपके attempt के होती, institute conduct करती है, उसको आपने जरूर देना चाहिए, क्योंकि से आपको पता चलते है, कि हमसे क्या गलती हो, chapter wise test तो, मैं जो regular bash रहे तो, उसमें chapter wise test भी महाँ पर conduct करें जाते है, महाँ पर share करें जाते questions, वो तो आपने देना ही चीज़ के लावा, जो आपकी mock test paper हमारी C Institute conduct करती, वो जरूर आपने देना चाहिए, ओके, तो आप इन चीज़ों को अगर ख्याल रखना है, आपको ख्याल रखना है, आपको ख्याल रखना है, कि आपको importance जो देना है पहले आप लोगको, A category, final account, partnership, non-profit organization, company's account, फिर उसके बाद BRS, consignment, फिर जो B category में रहा हूँ, फिर उसके बाद third category में रहा हूँ, revision करते वाग भी ध्यान रखना है, आपको A category वालों को अपने को जाधा revise करना है, जब भी आप कोई chapter cover करें तो आपने को अश्वर रहना चाहिए कि आपने RTP, mock test paper, institute के study model के सारे questions, previous examination questions आपने करें, और जो भी जब आप questions solve करें, जो भी नया point आता है, उसको reddings है, मैं regular batch में कहता हूँ, reddings से उसको highlight करें, ताकि जब आप revise करें, जो new points आपने उसको देखें, उसके बाद true or false पर आप importance देखें, 12 number के आता है theory questions जो होते हैं, minimum 4 और maximum 9 marks के आती है, उसके बाद आपके no multiple source of material रहना चाहिए, आपके जो भी आप material यूज़ करें, बद अशूर रहना कि उसमें सारे questions आपके cover है, daily मुझे at least लगता है कि 3 hours देना चाहिए, और आपने सबसे ज़्यादा importance देना चाहिए, उसके concept पे, तो कहत है कि जब भी आपको chapter शुरू करें, अभी अकाउंट से practical subject है, तो बच्चे फट से जम कर देना number of questions, अरे ना questions तो करोंगे, उसके पहले उसके concept को समझे, एक बार आपने concept समझे, तो questions भी जल्दी solve होते, revision बहुत important है, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओंगे, आपने प कुछ chapters आपने पढ़े, उसको आप revise करते गए, revision के बाद test आपने हर individual chapter की भी test देना चाहिए, और आप लोगों ने institute आपके attempt के लिए जो mock test paper conduct करा थी, वो भी करना चाहिए, वो भी देना चाहिए, अगर इन बातों को आपने ध्यान रख लिए, मैं guarantee के तो कि आप 90 प्लस accounts म examination आ रही है, अभी दो से धाई मेन आपके पास है, तो आप बहुत मैनत अभी अपने को करना है, इन चीज़ों को ध्यान रखोंगे, और अभी भी time में, अभी भी time में, दो धाई मैंने भी अगर आप लिए सब्सक्राइब कर सकते हो, आप अभी भी उस चीज़ को कर सकते हो और revision lectures मेरे YouTube पर अपलोडे, इन बातों को अगर आपने ध्यान रखोंगे जो में आपसे discuss कियो, it is easy to score 90 plus in account, so take care, bye-bye.